Hi guys, welcome to our YouTube channel The Real Investment. AstraZeneca stock के रिलेटेड आज हम केस स्टडी करने वाले हैं, जिससे आप एक परफेक्टली डिसीजन ले सकते हैं कि आपको इस स्टॉक के अंदर क्या करना चाहिए, क्या आपको बाय करना चाहिए या इसमें से एग्जिट कर लेना चाहिए। केस स्टडी होने की वजह से वीडियो थोड़ा सा लंबा बन जाएगा, लेकिन इससे आपको फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि केस स्टडी यानी कि astrazeneca से रिलेटेड आप सभी बातें जब क्लियर रहेंगे तभी आप एक परफेक्टली डिसीजन ले सकते हैं। सो देर ना करते हुए बढ़ते हैं आगे। astrazeneca के क्वांटिटी डिलीवर की बात की जाए तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा 25 क्वांटिटी यहाँ पर बाइंग की आती हुई देखने को मिल रही है। विथ प्राइस देखा जाए तो बाइंग प्राइस देखने को मिलती है 3904 पर भी लोग इसके अंदर बाय करते हुए देखने को मिल रहे हैं। वहीं परसेंटेज वाइज क्वांटिटी ट्रेडेड की बात की जाए तो 15.42% देखने को मिलते हैं और इस लेवल पर भी लोग बाय करते हुए देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि अब ये 52 वीक हाई के नज़दीक स्टॉक जाते हुए हमें देखने को मिल रहा है। इसका 52 वीक हाई देखने को मिलता है 4970 का देखने को मिलता है। नेक्स्ट लेवल पर इसमें देखा जाए तो आपको देखने को मिलेगा इसके अंदर शेयर होल्डिंग पैटर्न। तो प्रमोटर्स का कितना ज़बरदस्त स्टेक है आप यहाँ पर देख सकते हैं, 75% तक का प्रमोटर्स का स्टेक देखने को मिलता है। वहीं फॉरेन इन्वेस्टर देखा जाए तो 2.36% का और पब्लिक के पास 21.80% का स्टेक इसके अंदर देखने को मिलता है। प्रमोटर्स की इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा हिस्सेदारी देखने को मिलती है, जिसके चलते इसके अंदर कोई भी लॉसेस होने के रिस्क बहुत ही कम देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट लेवल पे इसके नेट कैश फ्लो की बात की जाए तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा पॉजिटिव टू डिजिट से नेट कैश फ्लो हमें नेगेटिव माइनस एटी नाइन में जाते हुए देखने को मिल रहा है। नेट कैश फ्लो के अंदर नेगेटिविटी आती हुई देखने को मिल रही है। वहीं सेल्स ग्रोथ वाइज बात की जाए तो आपको देखने मिलेगा क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर सेल्स ग्रोथ अच्छी है, लेकिन ये पिछले क्वार्टर के मुकाबले थोड़ी सी हमें यहाँ पर कमतरता देखने को मिल रही है। 200 करोड़ रुपीस की सेल्स ग्रोथ देखने मिल रही है। वहीं रिजर्व और सरप्लस की बात की जाए तो आपको यहाँ पर देखने को मिला, यहाँ पर भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस अब तक का ये हाई रिजर्व और सरप्लस हमें देखने को मिल रहा है three three hundred fifty nine crore rupees का। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर बात की जाए तो आपको वॉल्यूम एनालिसिस के बारे में देखा जाए तो पिछले वन मंथ के मुकाबले आज की जो इसकी वॉल्यूम थी वो सेवन लैक्स की देखने को मिलती है और इसमें लगातार इजाफा भी होते हुए देखने को मिल रहा है। वन लाख से टू लाख, टू लाख से सेवन लाख तक जाते हुए स्टॉक हमें देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट लेवल पर इसके सी ए जी आर ग्रोथ की भी बात की जाए तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा रेवेन्यू 14.8% का देखने मिलता है, नेट प्रॉफिट 53.3% का और ऑपरेटिंग प्रॉफिट 48.4% का देखने मिला। ये जो थ्री इयर्स की सी ए जी आर की ग्रोथ है इस पर से ये स्टॉक हमें फाइनेंशियली तो बहुत ही स्ट्रांग निकल कर आते हुए देखने को मिल रहा है। अब नेक्स्ट लेवल पर इसमें बात की जाए तो आपको देखने को मिलेगा अभी जो स्टॉक की मोमेंटम आती बनते हुए देखने को मिल रहे हैं वो बहुत ही बुलिश मोमेंटम देखने को मिल रहे हैं। 52 लो से तो ये स्टॉक बहुत ही दूर देखने को मिल रहा है, लेकिन 52 वीक ये जो हाई है इसके करीब करीब आते हुए स्टॉक देखने को मिल रहा है। बाकी अदरवाइज देखा जाए तो निफ्टी 50 के दौरान आउटर परफॉर्म ये स्टॉक करते हुए देखने को मिल रहा है। और आज यानी कि जो इसकी कल की ट्रेडिंग हुई इसमें इसके अंदर हमें five number of large deals भी होते हुए देखने को मिल रही है स्टॉक के अंदर।
अब इस कंपनी के स्ट्रेंथिंग के पॉइंट की बात की जाए तो यहाँ पर आपको कंपनी विथ नो डेप्ट देखने मिलती है, कंपनी पर कोई भी कर्जा नहीं है, तो ये एक स्टॉक बेहतरीन स्टॉक हमें देखने को मिलता है। जहाँ तक कि बुक वैल्यू पर शेयर की बात की जाए तो वो भी इंक्रीज होते हुए देखने को मिल रही है, इंप्रूव होते हुए देखने को मिल रही है। साथ ही साथ इसके अंदर company with zero promoter pledge है, फॉरेन इन्वेस्टर का स्टेक लगातार बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है और एक महीने के अंदर ही स्टॉक ने ट्वेंटी परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न देते हुए देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट लेवल पर इसमें देखा जाए तो आपको कैंडल स्टिक्स देखने को मिल जाएंगी। ये वन डे के कैंडल स्टिक्स हमें देखने को मिल रही है। अब जैसा कि स्टॉक का परफॉर्मेंस हमें यहाँ से जो एक वेव बनते हुए हमें देखने को मिलती है ऐसी वाली, तो वो वेव यहाँ पर देखिए कैसी बनती हुए देखने को, यहाँ से एक स्टॉक का एक थोड़ा सा अपवर्ड मोमेंटम बनते हुए हमें देखने को मिला। लगातार यहाँ पे ग्रीन जोन में स्टॉक चला, फिर यहाँ से ये इसमें इस स्टॉक के अंदर गिरावट होते हुए देखे, फिर हल्का सा स्टॉक उभरा और फिर वापस से गिरावट। ये जो मोमेंटम है ये हमें कहीं पर भी कांस्टेंट नहीं होते हुए देखने को मिल रहा है। और जैसा कि ये जो स्टॉक है astrazeneca, ये स्टॉक की वैक्सीन जो है ये पहले कहीं पर भी प्रीफर नहीं की जा रही थी। सिर्फ थ्री जो थे इसके अंदर वैक्सीनेशन के प्रोसेस के लिए Stocks थे, एक फीजर था, मॉडर्ना था और जॉनसन एंड जॉनसन थे। नंबर चार पे, नंबर चार पर देखा जाए तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने बाद में से इसे लाया गया है astrazeneca stock को। लेकिन एक बात देखी जाए तो astrazeneca stock में ये देखने को मिलती है जो कि इसे यूएसए में अभी भी कोई भी ऑथोराइज मिलते हुए देखने को नहीं मिल रहा है। और कॉस्ट वाइज भी देखी जाए तो astrazeneca stock की हमें कॉस्ट देखने को मिलती है। पर डोसेज देखा जाए तो पर डोसेज हमें फोर डॉलर के करीब करीब देखने को मिलती है। और वहीं अब फीजर स्टॉक की बात की जाए तो आपको ये ट्वेंटी डॉलर पर डोज देखने को मिल जाएगी। इसका कंपैरिजन वाला भी वीडियो मैंने बता, बना दिया है जिससे आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। उसमें कुछ अलग इसेंशियल पॉइंट्स मैंने बताया जिससे आप एक राइट डिसीजन ले सकते हैं, तो आप वो भी वीडियो यहाँ पर देख सकते हैं। जहाँ तक कि astrazeneca के मैक्सिमम लेवल की बात की जाए तो जब से स्टॉक की लिस्टिंग हुई देखा जाए तो one thousand one hundred thirty four point eighty percent का स्टॉक अब तक का रिटर्न देते हुए देखने को मिलता है। नेक्स्ट लेवल पर इसमें सिक्स मंथ की चार्ट पैटर्न की बात की जाए तो इसमें काफ़ी नेगेटिविटी देखने को मिलती है। अब ये ड्यू टू, अ, इसके सम रीजंस भी हो सकते हैं सिक्स मंथ पहले के, क्योंकि कोई भी वैक्सीनेशन नहीं थी तो इसका नाम भी कहीं नहीं था और अलग-अलग जो वैक्सीनेशंस के लिए स्टॉक थे वो नेक्स्ट दूसरे जो प्रीफर किए जा रहे थे, तो ये स्टॉक यहाँ पर डाउनवर्ड मोमेंटम बनते हुए इस स्टॉक के अंदर देखने को मिल रहा है। सिक्स मंथ के चार्ट पैटर्न में देखा जाए तो आज के स्टॉक में देखा जाए चार्ट पैटर्न में तो zero point seventy one percent की इसके अंदर हमें तेज़ी बनते हुए देखने को मिल रही है और स्टॉक में हमें कहीं भी एक कांस्टेंट रेंज होते हुए देखने को नहीं मिल रही कि इसी लेवल पर स्टॉक चल रहा है बोलकर। स्टॉक में हमें लगातार वर्टेलिटी बनते हुए देखने को मिल रही है। नेक्स्ट लेवल पर इसमें देखा जाए तो आपको देखने मिल जाएगा कम्युनिटी सेंटिमेंट्स की तो 67% बाई की कॉल आती हुई हमें देखने मिल रही है, 23% सोल्ड की और 10% होल्ड की कॉल आती हुई देखने को मिल रही है। मेजोरिटी यहाँ पे हमें बाई की कॉल आती हुई देखने को मिल रही है और आप अपने तरफ से भी एनालिसिस करके एक राइट डिसीजन ले सकते हैं। मैंने मेरे ओर से तो सारी बातें आपके सामने रख दी, फिर भी कोई डाउट रहे तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपके हर सवाल का जवाब दे दूंगी। So thank you so much.